Theory of Karen Horney, Karen Horney का सिद्धांत। Karen Horney एक महिला मनोवैज्ञानिक थी और इन्होंने जो थ्योरी दी थी अपनी 1942 में दी थी। उनके लर्निंग पर, उनके प्रशिक्षण पर फ्रायडियन मनोविश्लेषण का प्रभाव काफ़ी पड़ा। हॉर्नी कई बिंदुओं पर फ्रायड से अलग विचार व्यक्त किए, परंतु वे उनके विचारों को एडलर एवं युंग के समान रिजेक्ट नहीं की। हॉर्नी ने स्वयं ही कहा है कि मैं किसी नए स्कूल की स्थापना नहीं करना चाहती, परंतु फ्रॉयड द्वारा डाले गए नींव पर ही कुछ बनाना चाहती हूँ। Karen Horney के अनुसार जो हमारी सोसाइटी होती है, जो हमारी संस्कृति होती है और हमारे जो बचपन के अनुभव होते हैं, ये सभी चीज़ें मिल करके हमारी पर्सनैलिटी का निर्माण करते हैं। Karen Horney के इस सिद्धांत को कुछ मेजर हेडिंग्स में बांटकर अच्छी तरीके से समझा जा सकता है, जिसमें सबसे पहला है नीड्स ऑफ चाइल्डहुड, बालावस्था की आवश्यकताएं, बेसिक एंजाइटी, मूल चिंता, neurotic needs and neurotic trends, तंत्रिका रोगी आवश्यकता तथा तंत्रिका रोगी प्रवृत्ति, measure to cope with anxiety, चिंता दूर करने के उपाय। नीड्स ऑफ चाइल्डहुड, फ्रॉइड की इस बात से वो सहमत थी कि जो हमारे चाइल्डहुड के अर्ली एक्सपीरियंसेस होते हैं वो हमारी पर्सनालिटी को डेवलप करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Karen Horney जो थी वो फ्रॉइड से इस बात से अलग विचार रखती थी कि जो पर्सनालिटी का निर्माण होता है वो किस तरह से होता है। हॉर्नी के अनुसार जो बाल अवस्था के जो सोशल फैक्टर्स होते हैं, न कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स द्वारा व्यक्तित्व का विकास प्रभावित होता है। Karen Horney के अनुसार बाल अवस्था में, चाइल्डहुड में दो जो नीड्स होती हैं वो इम्पोर्टेंट होती हैं। सबसे पहला है सेटिस्फैक्शन नीड और दूसरा है सेफ्टी नीड। सेटिस्फैक्शन नीड में हमारी जो बेसिक नीड्स होती हैं, फूड है, वाटर है, स्लीप है, ये सभी आती हैं। सेफ्टी नीड्स में डर से स्वतंत्रता तथा सुरक्षा की आवश्यकता सम्मिलित होती है। बच्चों के अंदर जो सेफ्टी नीड्स होती हैं उसका जो सेटिस्फैक्शन होता है वो इस बात पर निर्भर करता है कि बच्चे जो हैं वो माता पिता से कितना स्नेह उनको मिल रहा है और माता पिता जो हैं बच्चों को किस हद तक एक डिज़ायर्ड चाइल्ड मान रहे हैं। इन दोनों नीड्स में हॉर्नी ने सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो सेफ्टी नीड्स को माना है। अगर ये नीड सेटिस्फाइड नहीं होती हैं बच्चों के अंदर तो इससे बच्चों के अंदर जो है हॉस्टिलिटी, विद्वेष, हेट की भावना उत्पन्न होती है। और जब ये हेट की भावना को दबाया जाता है, जब उसका दमन हो जाता है, तब बच्चों के अंदर चिंता की उत्पत्ति होती है, जिसे मूल चिंता कहा जाता है, बेसिक एंजाइटी कहा जाता है। basic anxiety, मूल चिंता, जब बच्चों की बाल अवस्था की आवश्यकताएं पूरी नहीं होती हैं तब बच्चों के अंदर मूल चिंता, बेसिक एंजाइटी डेवलप हो जाती है। बेसिक एंजाइटी से जो बच्चे पीड़ित होते हैं उनके अंदर अकेलेपन की भावना, निसहायता की भावना और विद्वेष की भावना, ये सभी चीज़ें डेवलप हो जाती हैं।
बच्चे खुद की बेसिक एंजाइटीज़ को दूर करने के लिए कुछ मेथड्स को अपनाते हैं, जिनमें से कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स को मैंने नीचे डिस्कस किया है। गेनिंग अफेक्शन, स्नेह प्राप्त करना। इसमें बच्चे दूसरों से प्यार पाने की कोशिश करते हैं और अगर दूसरे कुछ ऑर्डर भी करते हैं तो बच्चे उसको मानने के लिए फ़ौरन तैयार हो जाते हैं। सेकंड पॉइंट है शोइंग सबमिसिवनेस, विनम्रता दिखाना। इसमें क्या होता है, व्यक्ति किसी एक व्यक्ति या प्रत्येक व्यक्ति के विचारों को काफ़ी विनम्रता से स्वीकार करता है। वह कभी भी ऐसा कुछ नहीं करता जिससे दूसरे व्यक्ति को क्रोध उत्पन्न हो जाए। व्यक्ति में यह विश्वास होता है कि यदि हम विनम्रता दिखाएंगे तो लोग मुझे चोट नहीं पहुंचाएंगे। थर्ड पॉइंट है अचीविंग पावर ओवर अदर्स, दूसरों पर नियंत्रण पाना। इसमें क्या होता है, व्यक्ति अपने आप को दूसरों से श्रेष्ठ या उत्तम समझता है और अपनी उपलब्धियों को अधिक महत्वपूर्ण समझता है। विड्रॉल में क्या होता है, व्यक्ति अपने आप को दूसरों से एक तरह से पीछे खींच लेता है। वह अपनी हर तरह की ज़रूरतों के लिए किसी अन्य व्यक्ति पर निर्भर नहीं होता है। जो चार अभी मैंने मेथड डिस्कस किए हैं, इन सभी का एक गोल होता है व्यक्ति को बेसिक एंजाइटी से बचाना। अगर व्यक्ति के अंदर से बेसिक एंजाइटी दूर नहीं होती है तो व्यक्ति जो होता है वो न्यूरोटिक पेशेंट हो जाता है। Neurotic needs and neurotic tendency, स्नायु विकृत आवश्यकता तथा स्नायु विकृत प्रकृति। जब व्यक्ति अपनी ज़िंदगी की बहुत सारी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाता है, इससे व्यक्ति को बार बार असफलताओं का सामना करना पड़ता है, तो व्यक्ति के अंदर कुछ विशेष आवश्यकताएं उत्पन्न हो जाती हैं जो उसके पर्सनालिटी का एक स्थायी अंग बन जाती हैं। हॉर्नी ने इसे न्यूरोटिक नीड्स कहा है। हॉर्नी ने 10 न्यूरोटिक नीड्स बताए हैं। न्यूरोटिक नीड में सबसे पहले है the neurotic need for affection and approval. ये एक नॉर्मल कंडीशन होती है कि व्यक्ति जो है वो चाहता है कि हर व्यक्ति उससे खुश रहे और उसकी बातों से सहमत रहे, लेकिन ये न्यूरोटिक नीड्स तब बन जाती है जब व्यक्ति हर वक्त लोगों को खुश करने के चक्कर में रहता है ताकि लोग मुझे पसंद करें। सेकंड नंबर पे है a neurotic need for dominant partner. ये एक नॉर्मल कंडीशन होती है कि हम चाहते हैं कि हमारा पार्टनर हमसे प्यार करे और हम अपने पार्टनर से प्यार करें, लेकिन ये न्यूरोटिक नीड तब बन जाती है जब हम अपने पार्टनर पे फुली तरीके से डिपेंडेंट हो जाते हैं और हम चाहते हैं कि हमारा जो पार्टनर है वो हमारी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करे। थर्ड पॉइंट है the neurotic need to restrict one's life within narrow border. ये एक नॉर्मल कंडीशन होती है जब हम अपनी लाइफ को सिंपली मैनेज करना चाहते हैं, लेकिन ये न्यूरोटिक तब हो जाती है जब हम एक हिडन लाइफ जीना चाहते हैं, हम चाहते हैं हमारे बारे में कोई ना जाने।
फोर्थ पॉइंट है the neurotic need for power. इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति होता है अगर वो बेसिक एंजाइटी से पीड़ित है तो वो चाहता है कि उसके पास इतना पावर हो कि वो दूसरों पे कंट्रोल कर सके, दूसरों को अपने नियंत्रण में ले सके। Neurotic need to exploit other. इसमें क्या होता है, व्यक्ति दूसरों का उपयोग करके अपना काम निकालता है। व्यक्ति जो होता है वो दूसरों से सिर्फ इसीलिए रिश्ता बनाता है ताकि वो उनसे अपना काम निकलवा सके, और वो व्यक्ति बहुत खुश भी रहता है कि मैं दूसरों को अपने अकॉर्डिंग मैनिपुलेट कर लेता हूँ। Neurotic need for social recognition और प्रेस्टीज, ये एक नॉर्मल कंडीशन होती है कि हर व्यक्ति जो है अप्रिसिएशन पाना चाहता है, लेकिन ये एक न्यूरोटिक नीड हो जाती है जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा दिखावा करता है सिर्फ अप्रिसिएशन पाने के लिए। Neurotic need for personal admiration, इस तरह के लोग हमेशा चाहते हैं कि उनकी लोग प्रशंसा किया करें, भले वो उस प्रशंसा के लायक ना हो। Neurotic need for personal achievement, ये एक नॉर्मल सी बात होती है कि लोग कुछ न कुछ अचीव करना चाहते हैं, लेकिन ये न्यूरोटिक तब हो जाता है जब सिर्फ फोकस अचीवमेंट पे होता है, बाकी सभी चीज़ों को छोड़कर। Neurotic need for self sufficiency and independence, व्यक्ति जो है वो अकेला और फ्री रहना चाहता है। Neurotic need for perfection and unassability, इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति इससे पीड़ित होता है वो हर चीज़ परफेक्ट चाहता है, वो अपने अंदर भी गलतियों को बर्दाश्त नहीं करता और जब सामने वाला गलती करता है तो वो भी बर्दाश्त नहीं करता। बाद में हॉर्नी ने कहा कि ये जो दसों आवश्यकताएं हैं इनकी अभिव्यक्ति मात्र 3 तरह के एटीट्यूड से हो सकती है, जिसे उन्होंने न्यूरोटिक टेंडेंसी कहा। इस न्यूरोटिक टेंडेंसी में सबसे पहला है मूविंग टुवर्ड्स पीपल। इसमें क्या होता है, व्यक्ति दूसरों का स्नेह, प्यार और एक्सेप्टेंस पाने के लिए उनकी प्रत्येक इच्छा के अनुसार कार्य करने के लिए तैयार हो जाता है। इसमें जो है a neurotic need for affection and approval and the neurotic need for a partner who will take over one's life आता है। मूविंग अगेंस्ट पीपल, इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति होता है वो हमेशा दूसरों के प्रति बहुत ज़्यादा आक्रामक होता है और उसके अंदर दूसरों के प्रति हेट फीलिंग बहुत ज़्यादा होती है। इसमें जो है किस तरह के न्यूरोटिक नीड्स वाले लोग आते हैं, neurotic needs for power, neurotic needs to exploit other, neurotic need for social recognition and prestige, neurotic needs for personal admiration, neurotic needs for personal achievement. Moving away from people, इसमें क्या होता है, व्यक्ति दूसरों का सम्मान करना नहीं चाहता, वो दूसरों से दूर हटना चाहता है, वो लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करता और वो अकेला रहना चाहता है। इसमें जो है neurotic needs for self sufficiency, neurotic needs for perfection, neurotic needs for restricts one's life within narrow border. Moving towards people, moving against people and moving away from people, इन तीन न्यूरोटिक टेंडेंसीज से तीन डिफरेंट टाइप की पर्सनालिटी डेवलप होती है, जिसको नीचे डिस्क्राइब किया है। सबसे पहला है कंप्लेंट पर्सनालिटी टाइप्स। इस तरह के लोग दूसरों पे बहुत ज़्यादा निर्भर होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं और दूसरों से बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होकर के मिलते हैं। दूसरों की भलाई करने के ख्याल से वे अपनी इच्छाओं को भी मार देते हैं। हॉस्टाइल और एग्रेसिव पर्सनालिटी टाइप। इस तरह के जो लोग होते हैं वो आक्रामक होते हैं, शक्की होते हैं, समाज विरोधी होते हैं। ऐसे लोगों को अपनी क्षमता पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा होता है। डिटैच्ड पर्सनालिटी टाइप्स। इस तरह के जो लोग होते हैं वो सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, एकांत प्रिय होते हैं, अकेले में रहना पसंद करते हैं और असामाजिक होते हैं। ऐसे लोग होते हैं वो न तो दूसरों से प्यार करते हैं, न उनसे नफरत करते हैं और न ही उनके साथ किसी तरह का सहयोग करते हैं। Karen Horney ने अपनी पर्सनालिटी थ्योरी में कुछ ऐसे उपाय बताए जिनका उपयोग करते हुए व्यक्ति अपनी basic anxiety को दूर करने की कोशिश करता है। आइडियलाइज्ड सेल्फ इमेज। हॉर्नी का मानना है कि मूल चिंता basic anxiety को दूर करने के लिए व्यक्ति अपने आप के बारे में एक आदर्शवादी छवि विकसित कर लेता है, जिसमें वो अपने आप को सभी तरह के गुणों से, क्वालिटीज से युक्त पाता है। Karen Horney का मानना है कि व्यक्ति अपनी basic anxiety को दूर करने के लिए कुछ डिफेंस मैकेनिज्म का भी सहारा लेता है। रेशनलाइजेशन। रेशनलाइजेशन में क्या होता है, जो हमारी इरेशनल इच्छाएं हैं जिससे मानसिक संघर्ष उत्पन्न हो रहा है, उसके समाधान के लिए हम उन इच्छाओं को तर्कपूर्ण या फिर विवेकपूर्ण व्याख्या करने की कोशिश करते हैं, जिससे कि हमारा मानसिक संघर्ष जो है वो दूर हो जाए। एक्सटर्नलाइजेशन, इसमें व्यक्ति जो है वो दूसरों को ब्लेम करता है। दूसरों को ब्लेम खास तौर से जो उससे कमज़ोर होते हैं उनको निशाना वो बनाता है।